नमस्कार स्वागत है आपका दबिहार बुलेटिद में बिहार में 18-44 आयूवर्ग के लोगों के लिए एक बड़ी खुस खबरी सामने आई है बिहार के 18-44 आयूवर्ग के लोगों के लिए टीका करन अभियान की सुर्वात 9 मई यानि कल से कर दी जाएगी इसकी सूशना बिहार हेल्थ डिपार्टमेंट ने ट्वीटर के माध्रम से दी है ट्वीट कर ये जानकारी दी गई है कि 9 मई से 18 से अधिक आयूवर्ग के लोगों का टीका करन प्रारम कर दिया जाएगा इसके लिए फिरहाल राजी सरकार को 3.5 लाख डोज उपलब कराई गई है इस चरण में टीका लगवाने के लिए लोगों को कोविन प्लेटफॉर्म या आरोगे से तु एप पर जाकर वैक्सीन के लिए रेजिस्ट्रेशन करना होगा सीधे अस्पताल वे जाकर रेजिस्ट्रेशन नहीं हो सकेगा ग्यात हो कि एक माई को ही परधान मंत्री द्वारा अठारवर्ष से अधिक उमर के लोगों के लिए टीका करन की घोसना की गई थी लेकिन वैक्सीन की पड़्याप्त डोजन उपलब्द हो पाने के कारण अधिकांस राजियों में टीका करन सुरू नहीं हो सका था तरफ जहां वैक्सीनेशन का कारे काफी धीमी गती से चल रहा था वहीं 18-44 आयू वर्ग के लोगों के उससा को देखकर वैक्सीनेशन की गती तेज होने की संभाबना भी दिख रही है यह अकरन की सुरूआत की घोसना होते ही युवाओं में अच्छा खासा उससा देखा जा रहा है और नाइन बुकिंग प्राड़म होते ही अधिकान जेलों की एक ही दिन नहीं बलकि दो-दो दिनों की सभी स्लोटे बुक हो चुकी है